Hello friends, welcome back to my channel health and beauty with Veena Raghav. आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी टिप्स लेकर आई हूँ जो कि आपके बालों को लंबा और मजबूत करने के साथ साथ आपके बालों को देगा natural brown colour, black colour. और इससे भी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो डाई हम अपने बालों में यूज़ करते हैं उसका जो कलर होता है वो दो से तीन दिन बाद लगभग ख़त्म होने लगता है, मतलब कलर निकलने लगता है और हमारे बाल जो है वो फिर से सफ़ेद होने लगते हैं। तो आज यहाँ पर जो मैं आपके लिए टिप्स बताऊंगी, अगर आपने उन्हें फॉलो किया तो उससे आपके बालों का कलर बहुत लंबे समय तक चलेगा, लगभग हफ्ते भर से तो ज़्यादा चल ही जाएगा। लेकिन आपको जिस तरह से मैंने ये टिप्स बताए हैं इन्हें आपको फॉलो करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और पैन में डाला है मैंने एक गिलास पानी। इस पानी को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच के करीब चाय की पत्ती, थोड़ा सा मेथी दाना एक चम्मच के करीब और आठ से दस लौंग। ये सभी चीज़ें इसमें खौलनी देंगे। फिर इसमें मैं डालूंगी थोड़े से ये हैबिकस के पत्ते। ये अमेज़न से मैंने मंगाए थे क्योंकि मेरे घर पर नहीं थे। तो ये सूखे हुए गुड़हल के पत्ते हैं और ये इन सब का जो पानी है हमें अच्छे से खौला लेना है ताकि जितना भी इनके गुण हैं वो इस पानी में आ जाएं। और उसके बाद ये पानी जो है हमें छान कर अलग किसी भी गिलास में आप कर लें और उसके बाद इसे कर लें ठंडा। जब ठंडा हो जाएगा फिर आप एक जो मेहंदी का पेस्ट तैयार करेंगे उसमें इसे हमें मिक्स करना है। देखिए ये जो पानी होता है ना, ये इतना अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। जो हम डाई बालों में लगाते हैं तो वो क्या होती है, एक से दो दिन बाद उतरने लगती है। अगर आप डाई लगाने के बाद अपने बालों में मेहंदी लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि आपके बालों में कलर भी बना रहेगा और आपकी जो डाई है उसने जो कलर दिया था वो प्लस जो मेहंदी का जो ये कलर जाएगा ये आपके बालों में लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। मतलब आपके बालों में महीनों तक कलर नहीं उतरेगा, आपको डाई भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्लस आपके बाल जो सफ़ेद हो गए वो भी नहीं दिखाई देंगे। तो ये जो पानी है वो मैंने इस मेहंदी में डाल दिया है। इस मेहंदी को जो है ना हम बहुत अच्छे से घोल लेंगे। अगर आपको इसमें और भी अच्छा कलर चाहिए, मतलब अगर आपको ब्राउन कलर चाहिए, बरगंडी कलर चाहिए, तो आप इसमें कॉफ़ी का पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। साथ ही साथ आप, आप इसमें जो है रतन जोत भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने इसमें सिर्फ आम की गुठलियों का पाउडर डाला है क्योंकि वो बालों को करता है काला। तो यहाँ पर ये जो है मैंने रात में कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में भिगो दिया था क्योंकि ये पेस्ट तैयार करने के बाद आप लोहे की बर्तन में ही इसे ट्रांसफ़र कर दें। तो यहाँ पर मैंने इसे लोहे के बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये अपनी बेटी के बालों में लगा रही हूँ क्योंकि उसके बाल भी काफ़ी रफ़ हो गए थे। तो मैं यहाँ पर देखिए इसे बालों में धीरे धीरे से लगा लूँगी। हालांकि उसके बाल सफ़ेद नहीं है क्योंकि वो अभी छोटी है, इतनी बड़ी नहीं हुई है, पर फिर भी मैं अपने बच्चों के बालों में ये चीज़ें लगाती रहती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इसे इसके सारे बालों में से लगा लूँगी। देखिए आप जब डाई लगाएं, क्योंकि मैं भी ये प्रोसेस जो है इस्तेमाल करती हूँ इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। और उसके बाद देखिए जब इसने तीन से चार घंटे रखा तो आप इसका कलर देखिए कितना ज़्यादा प्यारा आया है। तो I hope आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी, ये टिप्स बहुत पसंद आए होंगे और इन टिप्स को आप ज़रूर फॉलो करेंगे। और फॉलो करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेमेडी के साथ। तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग।